Hello friends, Preeti Devendra channel में आपका स्वागत है। आज मैं arbi ke patte की बहुत ही टेस्टी सब्जी की recipe लेकर के आई हूँ। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। ये डिलीशियस सब्जी कैसे बनी है ये जानने के लिए आपको वीडियो पूरा देखना होगा और बिना स्किप किए, तभी आपको समझ में आएगा ये डिलीशियस सब्जी कैसे बनी है। तो इसे बनाने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, तभी तो आपको सारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर एक मिक्सर जार लेंगे, 10 से 15 कलियाँ लहसुन की डालेंगे और उसके बाद 2 चम्मच पीला सरसों का यूज़ करेंगे। काला सरसों नहीं यूज़ करेंगे, उससे कलर नहीं अच्छा आता है। और 1 चम्मच साबुत धनिया यूज़ करेंगे। उसके बाद आधा चम्मच हम सौंफ डालेंगे और एक रफली चॉप किया हुआ प्याज ऐड करेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसके बाद इसका एक महीन सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट बिल्कुल महीन होना चाहिए, थोड़ा भी दानेदार नहीं होना चाहिए। ये देखिए बिल्कुल फाइन पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। अब हम दूसरी तरफ क्या करेंगे, टमाटर लेंगे और उसको भी अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। टमाटर का पेस्ट बना करके ही डालें, उसे सब्जी में ऐसे खड़ा ना डालें, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। ये देखिए टमाटर का भी पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। अब एक पैन लेंगे, उसमें 4 से 5 चम्मच मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करेंगे। आप कोई और भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम आधा चम्मच मेथी का दाना डालेंगे और इसे चटकने देंगे। चटकने के बाद जब ये थोड़ा सा कलर चेंज कर देगा तो मैंने जो मसाले के पेस्ट तैयार किए थे, सरसों वाले मसाले के पेस्ट, उसे हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए चला लेंगे। और जिस कटोरी में मसाले रखे थे उसमें थोड़े मसाले लगे रह गए थे, तो थोड़ा पानी डाल के मैंने उसे भी ऐड कर दिया है और आधा आधा चम्मच इसमें हल्दी का ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें मिक्स करते हुए हम इसे भून लेंगे और फ्लेम को मीडियम रखेंगे, हाई नहीं रखेंगे, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। और लो भी नहीं रखेंगे, नहीं तो भूनने में बहुत टाइम लगेगा। और इसे फिर ढक देंगे। इसके बाद फ्लेम को लो कर देंगे और 2 मिनट के बाद इसे खोल लेंगे और खोलने के बाद फिर चला देंगे, जिससे कि मसाले जले ना और अच्छे से बराबर तरीके से भून जाएं। तो यहाँ पर मैं इसे अच्छे से चला लूँगी और चलाने के बाद इसे फिर से हम ढक देंगे और फिर हम 2-3 मिनट के बाद इसे खोल करके चला लेंगे। इस तरीके से 1 से 2 बार करेंगे, जिससे कि मसाले अच्छे से भुन जाएं और इसमें तेल जो है वो छोड़ दे। तो यहाँ पर तेल छोड़ चुका है। अब मैं इसमें टमाटर के पेस्ट जो मैंने तैयार किए थे वो ऐड कर दूंगी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
गाढ़ी और अच्छी ग्रेवी तैयार हो, इसके लिए मैंने टमाटर का पेस्ट बना करके डाला है, कट करके ना डालें। इधर जब तक सब्ज़ी भून रही है तब तक हम पकौड़ियाँ तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मैंने अरबी के पत्ते लिए हैं और यहाँ पर मैंने 20 से 25 छोटे छोटे पत्ते थे, उसे मैंने महीन महीन कट कर लिया है। अब मैं इसमें डेढ़ कप बेसन का ऐड करूँगी। तो ये एक कप बेसन है और इसके बाद मैं आधा कप बेसन और लूँगी और इसे भी मैं ऐड कर दूँगी। आप दो से तीन चम्मच इसमें चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक छोटी चम्मच से अजवाइन यूज़ किया है और एक टी स्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। लाल मिर्च पाउडर आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। और उसके बाद यहाँ पर मैंने नमक लिया है, ये टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। और उसके बाद हम इसमें कलर के लिए हल्दी का यूज़ करेंगे और थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करेंगे इस पर, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। और इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल मसलते हुए मिक्स करेंगे जिससे कि ये सारे पत्ते जो हैं अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। तो यहाँ पर देखिए मैं फिर से पानी स्प्रिंकल कर रही हूँ। जितनी पानी की ज़रूरत हो उतना ही ले। यहाँ पर मैंने दो तीन बार जो है पानी स्प्रिंकल किया है और उसके बाद खट्टेपन के लिए मैंने यहाँ पर नींबू का यूज़ किया है। आप चाहें तो आमचूर भी डाल सकते हैं, आमचूर पाउडर जो आता है उससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और बिल्कुल हाथों के बीच में मसलते हुए इसे अच्छे से मिला लें। यहाँ पर देखिए मैं मसलते हुए मिला रही हूँ जिससे कि सारे मसाले अच्छे से मिल जाएं इसमें। और बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ भी नहीं करना है, ये थोड़ा सूखा ही रखना है इसे। और दूसरी तरफ हम मसाले देख लेते हैं कि भुन गए हैं या नहीं। तो यहाँ पर ये देखिए मसाले पूरी अच्छी तरीके से भुन चुके हैं, इसमें तेल भी छोड़ चुका है। और अब हम इसे अच्छे से चला देंगे जिससे कि सारे तेल और मसाले अच्छे से मिल जाएं। फिर हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे और थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करके इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए चलाते हुए थोड़ा सा हम भून लेंगे इसे और फ्लेम को मीडियम कर देंगे। पहले हमने फ्लेम को लो किया था और यहाँ पर आप देख सकते हैं मीडियम फ्लेम पे मसाले भुन चुके हैं। और जिस कटोरे में मैंने पकौड़ी के मिश्रण तैयार किए थे उसमें बेसन लगे हुए थे, तो मैंने पानी डाल करके उसे इसमें डाल दिया है जिससे कि बेसन की वजह से ये ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। आप ऐसे भी कर सकते हैं या फिर जिस टाइम पे गरम मसाला डाले थे ना उसी टाइम पे एक चम्मच बेसन मसाले में ऐड कर दें और उसके बाद पानी डाल दें। ये देखिए जैसे पानी डाली हूँ मैं वैसे ही आपको डाल देना है और ग्रेवी एकदम गाढ़ी हो जाएगी। उबलने के बाद आपको मैं दिखाऊंगी कि कितनी गाढ़ी ये ग्रेवी तैयार हो जाएगी। जब तक ग्रेवी उबल रही है तब तक हम पकौड़ियाँ तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने तेल डाल दिया है कढ़ाई में और ये गर्म भी हो गए हैं और इसमें मैं पकौड़ियाँ डाल करके इसे अच्छे से तल लूँगी। पकौड़ियों को मैंने हथेलियों के बीच में रख करके इसे गोल करके इसे चपटा आकार दे दिया है। आप जो भी चाहें वैसा आकार दे करके इसे तल सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, टेस्ट में कोई भी चेंजिंग नहीं आएगी। पकौड़ियों को कढ़ाई में बहुत ही सावधानी पूर्वक डालें जिससे कि आप जले ना, और उसके बाद जब ये एक तरफ से पक जाए तो इसे पलट दें। कलर चेंज होता हुआ आपको नीचे साइड से दिखेगा, जैसे कि बाकी की पकौड़ियों में दिख रहा है। ये देखिए, उसी तरीके से दिखेगा तो आप इसे पलट देंगे और ऊपर से भी थोड़ा सा ये सूख जाएगा। इसी तरीके से उलट पलट करके पकौड़ियों को अच्छी तरीके से तल लेना है, बिल्कुल क्रिस्पी बना लेना है। पकौड़ियों को तलते समय फ्लेम को मीडियम रखना है, हाई या लो नहीं रखना है। पकौड़ियाँ क्रिस्पी तभी होंगी जब आप मीडियम फ्लेम पे इसे पकाएंगे। हाई फ्लेम पे पकाने पे ये ऊपर से तो ब्राउन हो जाएंगी, अंदर से पक नहीं पाएंगी। और ये जब अच्छी तरीके से ब्राउन हो जाए तो इसे निकाल लेना है, बराबर से तलते रहना है। जब ये दोनों तरफ से ब्राउन हो जाए तो फ्लेम को लो करके बराबर चलाते रहना है और चलाते हुए पूरा बिल्कुल ब्राउन करके क्रिस्पी बना लेना है। उसके बाद जब ये अच्छे कलर में आ जाए तो सारी पकौड़ियों को निकाल लेना है। तो यहाँ पर देखिए पकौड़ियाँ बहुत ही अच्छे कलर में आ चुकी हैं, इसे मैं निकाल लूँगी और जो बचे हुए पकौड़ियाँ हैं ना उसे भी हम तल लेंगे। तो यहाँ पर बचे हुए मिश्रण को भी हम तल लेंगे। ये देखिए मैं फिर से इसमें डाल रही हूँ और सेम वैसे ही इसे भी तल करके निकाल लेना है। तो है ना पकौड़ियों को बनाना बहुत ही इजी और ये सब्जी भी बनाना बहुत इजी है, लेकिन ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे घर पर ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा। एक बार बना लिए ना तो arbi ke patte ki sabzi आप हमेशा बनाएंगे। यहाँ पर इधर देखिए ये हमारा ग्रेवी भी उबल चुका है, इसमें उबाल आ चुका है और ये काफ़ी अच्छा और गाढ़ा ग्रेवी बन करके तैयार हो गया है। तो अब इसी टाइम पे हम पकौड़ियाँ जो तल करके रखे थे ना उसे हम इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए मैं सारी पकौड़ियों को एक एक करके इसमें डाल रही हूँ और इसी तरीके से डाल देना है। मीडियम फ्लेम रखना है, फ्लेम को हाई नहीं रखना है, नहीं तो सारी ग्रेवी बिल्कुल गाढ़ी हो जाएगी और कम हो जाएगी। फ्लेम को मीडियम करके सारी पकौड़ियाँ डालने के बाद पकौड़ियों को अच्छे से चला लेना है, जिससे कि सारी ग्रेवी जो है इन पकौड़ियों में घुल मिल जाए और पकौड़ियों के अंदर तक ग्रेवी पूरा अच्छे तरीके से भीन जाए। तो यहाँ पर देखिए मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दी हूँ और ये सब्ज़ी बनके तैयार है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे कलर में बहुत ही गाढ़ी ग्रेवी और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बन करके यहाँ पर तैयार हो चुकी है। आप ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करें। आप विश्वास मानिए आपको ये बहुत ही टेस्टी लगने वाली है और बहुत ही पसंद आने वाली है। सब्जियों को बनाते समय कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट में लिख करके आप हमसे पूछ सकते हैं, मैं तुरंत उसको सॉल्व करूँगी। और आपको ये वीडियो कैसी लगी, ये रेसिपी कैसी लगी, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।